कैसे हैं आप सब? तो आज की इस वीडियो में मैं आप सभी बच्चों को सेमेस्टर टू हमारा कॉमन कोर्सेज का देखिए पेपर है, जहां पर आपको पढ़ना है बेसिकली Global Citizenship के बारे में और एजुकेशनल सॉरी Sustainable development के बारे में पढ़ना है। तो आज की इस वीडियो में मैं आप सभी बच्चों को Sustainable development यानी सतत पोषणीय विकास के बारे में आपको बताऊंगा। इससे जो भी एमसीक्यू आपके एग्जाम में बनेंगे वो सारे के सारे मैं आपको कवर करने की कोशिश करूंगा। तो आज का टॉपिक हमारा Sustainable development है। इसमें देखिए जो भी टॉपिक से क्वेश्चन बनेंगे वो कंप्लीट मैं आपको यहाँ पर लेकर आया हूँ। तो आप सभी बच्चे इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर न्यू आया तो चैनल सब्सक्राइब करिएगा, साथ में बेल आइकन पर क्लिक कर लीजिएगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है, क्योंकि इसी प्रकार देखिए आपको सारे के सारे जो टॉपिक हमारे पास Global Citizenship common, common paper जो हमारे पास है वो मैं कंप्लीट करने की कोशिश करता हूँ। तो चलिए देखते हैं पहला सवाल क्या आपसे पूछा जाएगा। देखिए पहला जो ये सतत विकास, जो सतत विकास यानी Sustainable development जो वर्ड है ये किस एक वहाँ पूछा गया, इसकी जो उत्पत्ति हुई किस एक पत्र में हुई थी? हमारा साझा भविष्य, हमारा भविष्य या फिर सबका विकास या फिर सतत विकास एवं भविष्य, इसमें से कौन सा जो ऑप्शन है इस एक वर्ड में बेसिकली एक पत्र में इसका उत्पत्ति हुआ था, यह हम बताना है। तो देखिए पहले जान लीजिए ये Sustainable development होता क्या है। तो देखिए आज हम अपनी जरूरतों को पूरा करना है, ये तो हमें छोड़ नहीं सकते हैं, लेकिन भविष्य में जो लोग रहेंगे उनके लिए भी हमें कुछ ऐसी चीज़ रखनी है ताकि वो भी उसका उपयोग कर सके। इस प्रकार का जो डेवलपमेंट या फिर विकास होता है उसे हम कहते हैं सतत पोषणीय विकास यानी Sustainable development. अब देखिए ये जो वर्ड है हमारे पास, इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? हमारा साझा भविष्य। साझा भविष्य मतलब हम भी और हमारे आने वाले जो कह सकते हैं जनरेशन उनके लिए भी, इसलिए ऑप्शन नंबर अ क्या हो जाएगा, इसका सही वर्ड हो जाएगा। और इसके तहत देखिए कुछ बातें बता दी गई है कि सतत विकास की शब्द की जो उत्पत्ति है हमारा साझा भविष्य नामक एक पत्र में हुई थी, जिसे क्या किया था, ब्रंट लैंड आयोग के द्वारा जारी किया गया था। सतत विकास शब्द का जो पहली बार देखिए प्रयोग जो हुआ था नॉर्वे के प्रधानमंत्री ने किया था, जिनका नाम अगर आपसे पूछा जाए ऑब्जेक्टिव याद रखिएगा, ग्रो हार्लेम ब्रंटलैंड ने उन्नीस सौ सतासी में इसका प्रयोग किया था। अगर आपसे कोई पूछे कि जो वर्ड है हमारे पास Sustainable development, इसका सबसे पहले यूज कब हुआ था, तो किनके द्वारा किया गया था, तो नॉर्वे के प्रधानमंत्री, इनका नाम याद दिया हुआ है। वर्ष आपसे पूछा जाए तो उन्नीस सौ सतासी में इनके द्वारा उपयोग किया गया था, ये बात याद रखना है। देखिए दूसरा सवाल आपसे आपसे यही सवाल पूछा जाए कि सतत जो विकास वर्ड है, ठीक है, ये जो उपयोग है इसका सबसे पहले किस देश के प्रधानमंत्री ने किया था, तो आपको याद रखना है नॉर्वे के प्रधानमंत्री, और उनको नाम अगर आपसे पूछा जाए तो क्या नाम है, ग्रो हार्लेम ब्रंटलैंड, इनका नाम है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा इसमें, तो ऑप्शन नंबर अ, और प्रधानमंत्री का नाम पूछा जाए तो याद रखिए ये बात आपसे पूछा जाएगा। और वर्ष क्या था, तो उन्नीस सौ सतासी ईस्वी था, आपको ये बात भी याद रखना है। अगला सवाल है देखिए सतत जो विकास यानी Sustainable development, इसकी कितनी प्रमुख अवधारणा है, मतलब इसको कितने बेसिकली इतने विचार बताने हैं, दो अवधारणा है, तीन है, चार है या पांच है, तो इसके मुख्यतः कितने दो अवधारणा इसकी मानी गई है। तो ऑप्शन नंबर अ क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा। फिर अगला प्रश्न संख्या चार अगर आपसे पूछा जाए कि अधिकांश लोगों का मानना है कि जो नॉर्वे के प्रधानमंत्री है ब्रंटलैंड आयोग जिन्होंने बनाया था, सतत विकास की परिभाषा का केंद्रीय विचार किसकी समानता के आधार पर इसे निर्धारित किया गया है। सामाजिक समानता यहाँ पर है, अगला ऑप्शन है आपके पास अंतःपीढ़ी समानता का, या फिर साझा विकास का, या फिर सबका विकास, या फिर ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही है इसका उत्तर। तो यहाँ पर देखिए आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं और बताना है कि जो ब्रंटलैंड आयोग था उसने सतत विकास की परिभाषा का जो केंद्रीय विचार है वो किसकी समानता के आधार पर दिया था, अगर आपसे पूछा जाए तो अंतःपीढ़ी समानता ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, इसका सही उत्तर हो जाएगा। फिर अगला सवाल है सतत विकास में कौन सा स्तंभ सम्मिलित नहीं है, इनमें से कौन सा देखिए पिलर बेसिकली इसका एक फैक्टर नहीं बताना है। इकोनॉमिक डेवलपमेंट एकदम होना चाहिए, याद रखिए आपको ये बात। इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन ये भी है, सोशल इक्विटी हो ये भी बात सही है, सामाजिक समानता होनी चाहिए, लेकिन पॉलिटिकल इक्वलिटी ये इससे कोई मतलब नहीं रखता, सस्टेनेबल डेवलपमेंट का इसका कोई पार्ट नहीं है, इसलिए ऑप्शन नंबर द क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर अगला सवाल अगर आपसे पूछे कि संयुक्त राष्ट्र संघ यानी कि यूनाइटेड नेशन जो ऑर्गेनाइजेशन है, पर्यावरण एवं विकास सम्मेलन द्वारा या फिर कह सकते हैं जो रियो सम्मेलन हुआ था ये कब आयोजित किया गया था अगर आपसे पूछा जाए तो याद रखिए वो वर्ष कौन सा था, वर्ष उन्नीस सौ बानवे था, 1992 वो साल था जब रियो दो जो रियो डी जानेरो जो समिट हुआ था बेसिकली वो हुआ था। अब इससे जुड़ी हुई देखिए कुछ बातें आपको याद रखनी है कि संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा ये पर्यावरण में विकास सम्मेलन कहाँ हुआ था, तो ब्राजील का एक शहर इसका नाम क्या है रियो डी जेनेरियो नगर में उन्नीस सौ बानवे आयोजित किया गया था, जिसे रियो सम्मेलन अथवा पृथ्वी सम्मेलन का भी क्या दिया गया था, नारा दिया गया था। तो आपको ये बात याद रखना है, वर्ष क्या हो जाएगा उन्नीस सौ बानवे और क्या नारा दिया गया था, पृथ्वी सम्मेलन, अर्थ समिट आपको याद रखना है। फिर ये आपने देखिए क्लास टेंथ बुक में पढ़ा होगा एजेंडा 21, एजेंडा 21 किससे सम्मिलित रखता है, वैश्विक संगठन से, राष्ट्रीय सम्मेलन से, या फिर option number C sorry option स वैश्विक राष्ट्रीय एवं स्थानीय आधार पर उठाए जाने जो कदम को एक सूचीबद्ध करना है और उसका एक बृहद घोषणा पत्र बनाना, या फिर ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई भी नहीं सही है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर स इसका सही उत्तर होगा। और इसका देखिए व्याख्या में आपको क्या जानना है कि जो रियो सम्मेलन या फिर जिसे हम पृथ्वी सम्मेलन कब हुआ तो उन्नीस सौ बानवे, कौन सा शहर में हुआ था, तो आपको याद रखना है ब्राजील का रियो डी जेनेरो नामक शहर में हुआ था। अब इसी के तहत देखिए बोला गया इसके स्वरूप को एजेंडा 21 के नाम से पुकारा गया। एजेंडा 21 वैश्विक राष्ट्रीय स्थानीय आधार पर उठाए जाए जो भी कदम उसको सूचीबद्ध करना है और उस पर क्या करना है, काम करना है। यही था हमारे पास रियो डी जेनेरियो में जो सबमिट हुआ था बेसिकली। फिर अगला सवाल है द्वितीय जो पृथ्वी सम्मेलन, देखिए पहला पृथ्वी सम्मेलन उन्नीस सौ बानवे को हुआ था, द्वितीय जो सेकंड वाला अर्थ समिट हुआ था वो कहाँ हुआ था ये बताना, जोहान्सबर्ग में हुआ था, रियो डी जेनेरियो में देखिए फर्स्ट वाला हुआ था, नागोया में हुआ था या फिर स्टॉकहोम में हुआ था। तो जो पहला समिट था हम लोग जानते हैं कि वर्ष उन्नीस सौ बानवे में रियो सम्मेलन में टिकाऊ विकास की जो आवश्यकता उस पर बल दिया गया था। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण एवं विकास सम्मेलन यानी UNCED के लिए अनेक दस्तावेज तैयार किए जिनमें यह स्पष्ट किया गया कि पर्यावरण और विकास के बीच में गहरा संबंध है, पृथ्वी के सोचने की गहरी आवश्यकता। इसी क्रम में देखिए वर्ष 2002 में क्या हुआ, अगस्त महीना में, अगस्त सितंबर महीने दक्षिण अफ्रीका का शहर है जिसका नाम क्या है जोहान्सबर्ग, वहां पर उबटू गांव में एक टिकाऊ विकास पर राष्ट्रीय संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन का आयोजन किया गया। इसे द्वितीय पृथ्वी सम्मेलन के नाम से जाना जाता है, यानी वर्ष 2002 और इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा जोहान्सबर्ग, ठीक है, ये ऑप्शन नंबर ए टिक कर लीजिएगा या फिर अ टिक कर लीजिएगा सही उत्तर। अगला सवाल है देखिए आपसे पूछा जाए किस पर्यावरण सम्मेलन का मुख्य उद्देश्य जो है पर्यावरण सुरक्षा के साथ टिकाऊ विकास को प्राप्त करना है? जोहान्सबर्ग सम्मेलन, रियो डी जेनेरो सम्मेलन, विश्व पर्यावरण सम्मेलन या फिर मॉन्ट्रियो सम्मेलन या फिर मॉन्ट्रियो प्रोटोकॉल के नाम से लोग जानते हैं। तो इसका सही उत्तर पहले तो जान लीजिए, ये टिकाऊ विकास से क्या है, पर्यावरण सुरक्षा के साथ, तो ये हो जाएगा जोहान्सबर्ग सम्मेलन। अब क्या कारण देखिए, तो पहले जान लीजिए कि जोहान्सबर्ग सम्मेलन का मुख्य विषय था कि पर्यावरण सुरक्षा के साथ साथ हमें क्या करना है, टिकाऊ विकास को भी प्राप्त करना है। सम्मेलन में टिकाऊ विकास पर गंभीर मंथन हुआ, जल हो गया, ऊर्जा, स्वास्थ्य, कृषि और जैव विविधता के संरक्षण का आह्वान किया गया। यह विषय संक्षेप में वी हैव कहलाया और इसे शॉर्ट में वी हैव कहा जाने लगा। वाटर हो गया यहाँ हमारे पास, यहाँ पर एनर्जी हो गया, एच मतलब हेल्थ हो गया, ए मतलब एग्रीकल्चर हो गया, बी मतलब बायोटिक कंपोनेंट हो गया या फिर बायोडाइवर्सिटी हो गया, ठीक है। इसे शॉर्ट में बी हेव के नाम से जाना जाता है। अगर आपसे ऑप्शन पूछा जाए कि बी हेव का, वी हेव का फुल फॉर्म क्या होता है, तो याद रखिएगा water, energy, health, agriculture and biodiversity इसका सही उत्तर होगा, ठीक है। तो ये हमारे पास इसका सही उत्तर हो गया। अगला क्वेश्चन नंबर दस है हमारे पास, देखिए सतत विकासात्मक के निर्धारण हेतु किन सूचकांकों का देखिए आधार बनाया गया, कौन कौन से सूचकांक थे जिसका आधार बनाया गया? पारिस्थितिकी, इको, हमारा जो इकोलॉजी है, ये सॉरी, इकोलॉजी हो गया हमारे पास, आर्थिक हो गया, सामाजिक और सांस्कृतिक हो गया, या फिर ऑप्शन नंबर डी, ये सभी कथन सही है। तो जो सतत विकास होता है हमारे पास, ये किन सूचकांक पर आधारित होता है, तो हमारे इकोलॉजी को देख के, इकोनॉमी को देख के, सामाजिक और सांस्कृतिक जो भी हमारे भाव है उसको देख के क्या है, तो इसलिए ऑप्शन नंबर द क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। फिर अगला है पारिस्थितिकी सूचकांक में किनको सम्मिलित किया जाता है? ऑप्शन नंबर ए वनस्पति, ऑप्शन नंबर बी जल की मात्रा एवं गुणवत्ता, ऑप्शन नंबर सी है जैविक मात्रा, और ऑप्शन नंबर डी है देखिए लागत एवं उत्पादन विश्लेषण। तो देखिए हमारे पारिस्थितिकी सूचकांक बताना है तो उसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी लागत एवं उत्पादन विश्लेषण। देखिए यहाँ डिटेल में लिख दिया गया, आप पढ़ना चाहते हो यहाँ से भी पढ़ सकते हैं। अगला देखिए आपसे पूछा हो यहाँ पर प्राकृतिक संसाधनों का वर्तमान पीढ़ी द्वारा इस प्रकार से उपयोग किया गया है, प्राकृतिक संसाधनों का न्यूनतम क्षरण हो, यह किस प्रकार का विकास कहलाएगा? Economic development, social development, sustainable development, organic. आप खुद बताइए, ताकि हम वर्तमान पीढ़ी के जरूरत को पूरा कर सके और हम लोग क्या करना है, इसका कम से कम क्षरण मतलब इसको लॉस करना है और आने वाली जो हमारी पीढ़ी उसका इस्तेमाल करना है। इस प्रकार डेवलपमेंट को हम लोग सतत पोषणीय विकास और इंग्लिश में कहा जाता है ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर कुछ बातें लिखी हुई, अगर आप लिखना चाहें तो इसे लिख सकते हैं। अगला है हमारे पास देखिए टिकाऊ विकास के अंतर्गत किस पर विशेष ध्यान दिया जा रहा है? आर्थिक विकास पर, ऊर्जा पर, ऑप्शन नंबर सी खनिज पर, या फिर ऑप्शन नंबर डी संसाधन पे। तो टिकाऊ यहाँ पर हमसे पूछा गया किसके टिकाऊ विकास के अंतर्गत किस पर विशेष ध्यान दिया गया, तो टिकाऊ में पे ऊर्जा पे सबसे ज्यादा देखिए ध्यान दिया गया, जो एनर्जी रिसोर्स है उन पे ज्यादा ध्यान दिया, इसलिए ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी नंबर इसका सही जवाब हो जाएगा। और इसका देखिए कारण यहाँ लिखे हुए कि क्या कारण, क्योंकि एनर्जी का जो सोर्सेज है हर देश के पास अपना अपना है, सबको एक पार्टिकुलर लेवल पे काम करना अपने एनर्जी को लेकर ना। देखिए तो ये सबसे पहले हिंदी गलत लिखा गया, देन होना चाहिए था, आप लोग ठीक कर लीजिएगा। आपने कॉपी जब उतारिए नोट डाउन करिएगा ना तो ये सही से करिएगा। देखिए सतत विकास की जो अवधारणा है ये किसकी देन है, तो हमने पढ़ा था ये नॉर्वे के प्रधानमंत्री है, उन्हीं द्वारा एक आयोग बनाया जिसका नाम था क्या, ब्रंटलैंड आयोग। तो ऑप्शन नंबर अ क्या हो जाएगा, इसका सही उत्तर हो जाएगा। फिर अगला सवाल है सतत विकास पर मानव यानी कि मानव पर्यावरण एवं स्टॉकहोम जो सम्मेलन हुआ था वो कब हुआ था, तो वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर, ऑप्शन नंबर अ।
फिर सतत विकास शब्द का सबसे पहले उपयोग कब हुआ? तो, तो वर्ष उन्नीस सौ सतासी को हुआ था, नॉर्वे के प्रधानमंत्री ब्रेटलैंड के द्वारा ब्रेटवेट आयोग था। फिर अगला हमारे पास सतत पोषणीय विकास की अवधारणा का संबंध किससे होता है? संसाधनों के अधिकतम उपयोग से, संसाधनों के संरक्षण से, संसाधनों के औद्योगिक उपयोग से या फिर ऊर्जा संसाधनों विकास से। तो सबसे ज्यादा संबंध किससे रखता है? संसाधनों के संरक्षण यानी कंजर्वेशन ऑफ रिसोर्सेज, यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। फिर अगला हमारे पास सतत विकास से अभिप्राय है। सतत विकास मतलब हमारे पास कि हमें क्या करना है, आज का तो उपयोग करना ही करना है, वस्तुओं को दोहन भी नहीं करना और भविष्य के लोगों की चिंता करते हुए काम करना है। इसलिए ऑप्शन नंबर स क्या होगा, भविष्य की आवश्यकताओं को ध्यान में रखते हुए उसका हमें दोहन करना है। ऑप्शन नंबर स इसका सही उत्तर हो जाएगा। फिर अगला सवाल आपसे पूछा हुआ देखिए, सतत विकास की अवधारणा किसने दी है? तो हमने पढ़ के आया जो आयोग था, आयोग का नाम क्या था? ब्रेटलैंड आयोग, नॉर्वे के प्रधानमंत्री। ऑप्शन नंबर एक आ, क्या हो जाएगा इसका सही उत्तर। फिर अगला हमारे पास देखिए क्वेश्चन फिर से रिपीट हो गया है, ये संपन्न कब हुआ था? तो हम लोग जानते हैं वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर, ठीक है। फिर अगला हमारे पास सतत विकास के प्रमुखता सम्मिलित किया गया था, किस सम्मिलित किया गया था? तो आर्थिक विकास एवं पर्यावरण संरक्षण। फिर ऑप्शन नंबर बी हमारे पास आर्थिक विकास एवं सामाजिक समानता। ऑप्शन नंबर स है हमारे पास आर्थिक विकास, पर्यावरण संरक्षण एवं सामाजिक समानता, या फिर ऑप्शन नंबर द पर्यावरण संरक्षण एवं सामाजिक समानता। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? आर्थिक विकास, पर्यावरण संरक्षण एवं सामाजिक समानता, ऑप्शन नंबर स। फिर अगला देखिए हमारे पास इंदिरा गांधी जो नहर है कमांड क्षेत्र में सतत पूछने विकास के नाम पे, इनमें से कौन सा सबसे महत्वपूर्ण कारक है? कृषि का विकास, परिवहन का, पारितंत्र या फिर हमारे पास भूमि उपनिवेश। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? पारितंत्र, ऑप्शन नंबर स इसका सही उत्तर टिक करिएगा। अगला सवाल आपसे पूछा हुआ देखिए यहाँ पर, सतत पोषणीय विकास की अवधारणा का संबंध है किससे? तो ये संसाधनों का क्या करता है? संरक्षण करता है, मतलब कंजर्वेशन का, उसी के आधार पर चलता है। हम लोग अधिकतम उपयोग नहीं करते, कम से कम उपयोग करके उसका जितना लॉस कम कर सके वो ज़्यादा बेटर रहता है, इसलिए ऑप्शन नंबर ब होगा इसका सही उत्तर। देखिए अब हमारे पास पोषणीय विकास क्या होता है ये बताना है। तो ये हमारे पास चार ऑप्शन दिए हुए, आर्थिक विकास, सामाजिक विकास, पर्यावरण विकास या फिर ऑप्शन नंबर द उपरोक्त सभी। तो पोषणीय विकास के अंतर्गत सभी आते हैं, इसलिए ऑप्शन नंबर द क्या होगा, सही उत्तर हो जाएगा। फिर पोषणीय विकास का भाग नहीं है वो बताना है, तो कौन सा नहीं है, वो नहीं है वृक्षारोपण एवं सामाजिक वानिकी, ये इसका पार्ट नहीं होता है। पर्यावरण प्रदूषण है, जैव विविधता में कमी है, इसका नहीं बोला गया तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। फिर अगला हमारे पास सुस्थिर विकास का अर्थ होता है, इसका अर्थ होता है देखिए बेसिकली क्या, पर्यावरण जो संरक्षण है उसके साथ दिखने वाला जो चीज होता है उसे सुस्थिर विकास कहा जाता है, इसलिए ऑप्शन नंबर स क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा। फिर हमारा प्रश्न संख्या सत्ताईस है, ऐसी तकनीकी जो प्राकृतिक पर्यावरण संरक्षण को कम से कम हानि पहुंचाए, ठीक है, और आगामी पीढ़ियों हेतु स्वच्छ एवं कह सकते हैं स्वच्छ एवं स्वस्थ पर्यावरण को संजोए रखती है, ये क्या कहलाती है? तो इसे बेसिकली कहा जाता है देखिए ग्रीन तकनीकी। हमारे पास अगर सस्टेनेबल डेवलपमेंट ऑप्शन रहता है तो हम वो टिक करते हैं, लेकिन हमारे पास ऑप्शन नहीं है, जो ऑप्शन है हमें उसी से काम चलाना, इसलिए ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। और देखिए सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो टॉपिक था उसमें से जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते थे वो मैंने आपको फिलहाल इस वीडियो में कवर करा दिए।
आज ये सस्टेनेबल डेवलप यहाँ पे कह सकते हैं global citizenship education for sustainable development का हमारा पहला वीडियो था, जहां पर आशा करूंगा कि आपको आज का ये लेक्चर पसंद आया होगा। इस कंटेंट रेडी तो देखिए बहुत मेहनत लगी है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को पूरा देखिएगा, अपने प्रॉपर नोट्स बनाइएगा, पीडीएफ मत मांगिए। देखिए क्यों पीडीएफ मांगने से बच्चे पढ़ते नहीं, इसलिए मैं किसी को पीडीएफ नहीं देता। जब जरूरत लगेगा कि हाँ बच्चों को दिक्कत है तो मैं खुद ब खुद पीडीएफ करूँ, जैसे मैंने सेमेस्टर वन में किया था, लेकिन फिलहाल अभी नहीं। फिलहाल अभी आपको खुद से नोट्स बनाना और अपने एग्जाम की तैयारी करनी है। जैसे वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, और जितना हो सके शेयर और लाइक जरूर कर देना दोस्तों के साथ, और चैनल पर नहीं हुआ है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और शेयर कर दीजिए दोस्तों के साथ। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।